नमस्कार, आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं Pakistan की। Pakistan की जो हालत है इतनी कंगाल हो चुकी है कि शायद ही शायद ही कोई देश आज तक Pakistan की तरह इतना कंगाल हुआ होगा या खुद Pakistan भी इस स्तर तक पहुंचा होगा, इस कंगाली तक पहुंचा होगा। आज Pakistan की जो आर्थिक स्थिति है वो बहुत ही नीचे आ चुकी है। Pakistan बहुत ही कंगाली में है आज। Pakistan के जो रक्षा मंत्री हैं ख्वाजा आसिफ, वो तो ये भी कह चुके हैं कि Pakistan तो भैया डिफॉल्ट हो चुका है। हालांकि ये सही भी है, कायदे से देखा जाए तो Pakistan डिफॉल्ट हो चुका है या होने की कगार पर है, क्योंकि Pakistan अपनी देनदारी पूरी नहीं कर पा रहा है। इंपोर्ट आए हुए हैं, कंटेनर्स पड़े हैं, पर उनको एलसी उनकी खोल नहीं पा रहा है, उनको ले नहीं पा रहा है। दूसरी तरफ कंपनियां, कार की कंपनी हो, टेलीफोन की कंपनी हो, ये उसको बंद करनी पड़ रही हैं। देनदारी Pakistan पूरी नहीं कर पा रहा है। हालांकि फाइनेंशियल जो इंस्टीट्यूशंस हैं उनको यहाँ पर बंद नहीं किया गया है, डिफॉल्ट नहीं किया गया है, पर दूसरी तरफ देखा जाए तो यहाँ की जो सारी कंपनियां हैं वो बंद हो रही हैं, एयरलाइंस उड़ान नहीं भर पा रही हैं, एयरलाइंस बंद हो रहे हैं। यहाँ पर जो वर्जिन अटलांटिक है उसने तो उड़ानें भरनी भी बंद कर दी है। तो यहाँ पर देखा जाए तो ये डिफॉल्ट होने के ही लक्षण है और डिफॉल्ट Pakistan हो चुका है। अब वहां पर दूसरी बात करें ख्वाजा आसिफ की, वैसे तो ये आज रक्षा मंत्री हैं Pakistan के, पर ये एक बैंकर भी रह चुके हैं, तो इन्हें पूरी नॉलेज है डिफॉल्ट होने की। वहीं दूसरी तरफ ये सारी चीजें Pakistan के लिए हानिकारक हैं। Pakistan आज इतनी अपनी आर्थिक मंदी से जूझ रहा है कि शायद ही कोई देश आज इतनी, आज तक इतनी आर्थिक मंदी से गुजरा होगा। आज Pakistan की जो महंगाई है वो देश में सर चढ़कर बोल रही है। वो आसमान यहाँ पर सामान के, रोजमर्रा की चीजों के जो दाम हैं वो आसमान छू रहे हैं। Pakistan की अर्थव्यवस्था में पहले भी अप्स एंड डाउन्स आए हैं, पर इस कगार तक नहीं आए कि Pakistan अब इतना नीचे तक गिर गया है। Pakistan की स्थिति इतनी खराब हो गई है। वहीं दूसरी तरफ पहले इन्हें उठाने के लिए इनके आका थे, इनके सो कॉल्ड फ्रेंड्स थे। पहले जब आर्थिक मंदी आती थी तो अमेरिका भी मदद कर देता था। इसके अलावा ब्रिटेन, ब्रिटेन तो फेवरेट है, गोरे लोग फेवरेट हैं, अंग्रेज फेवरेट हैं इनके, तो ये दौड़ते दौड़ते इनके पास चले जाते थे। इसके अलावा खाड़ी के देश, सऊदी अरब और ये सारे खाड़ी के जो देश थे, ये भी मदद कर दिया करते थे कि भैया चलो दे देते हैं। वहीं दूसरी तरफ इसके अलावा जो यहाँ पर चीन है, चीन भी इनकी मदद कर देता था, पर अब इन सभी ने भी देने से मना कर दिया है, क्योंकि ये भी थक चुके हैं कि Pakistan को जब पैसे मांगने होते हैं तब तो Pakistan दौड़ा दौड़ा चला आता है, और जब पैसे मांगते हैं तो कहता है अरे भैया क्या पैसे मांग रहे हो, मतलब अपने ही पैसे ये लोग मांग नहीं सकते। Pakistan आंखें दिखाता है, पहले तो दौड़कर पैरों में लेट जाता है, फिर आंखें दिखाता है। तो इसलिए इन्होंने भी कह दिया है कि भैया अब हमारे बस की बात नहीं है, पहले अपना घर साफ करो। उधर IMF ने भी कह दिया है कि पहले अपना घर साफ करो तब हमसे बात करना, क्योंकि Pakistan में इतनी सारी चीज़ें होती हैं तो ये सारे लोग पैसे देने से इन्होंने इनकार कर दिया है। इसके अलावा IMF की टीम Pakistan भी आई थी, दस दिन रुकी थी, बातचीत हुई, पर IMF की टीम ने बातचीत के बाद जो जवाब दिया वो ये दिया कि बातचीत तो हुई पर इस कदर तक बातचीत नहीं पहुंची कि ये जो, जो रिपोर्ट है इसके बिना, इन बातचीत के बिना पर कोई रिपोर्ट तैयार की जाए और वो आगे हमें, हम आगे भेज सकें। तो ये सारी चीज़ें हैं ये Pakistan के साथ हो रही हैं। IMF के साथ भी उसकी बातें क्लियर नहीं हो रही हैं। तो IMF से पैसे लेने के लिए बहुत सारी फॉर्मेलिटीज़ होती है जो इन्हें पूरी करनी पड़ेगी। तो यहाँ पर अनुमान ये है कि इन्हें जून तक सात से आठ बिलियन डॉलर रुपए चाहिए, पर IMF कितने दे सकता है? एक से सवा बिलियन डॉलर ये दे सकता है। बाकी के ये लोग कहाँ से लाएंगे? फाइनेंशियल मार्केट में, इंटरनेशनल फाइनेंशियल मार्केट में ये जा नहीं सकते क्योंकि इनका कोई बॉन्ड वॉन्ड नहीं है, कोई बॉन्ड वॉन्ड फ्लॉट नहीं कर पाएंगे क्योंकि इनका दिवालिया ही निकल चुका है। वहीं दूसरी तरफ IMF भी देगा तो कितने देगा? एक से सवा बिलियन डॉलर। वहीं दूसरी तरफ अनुमान ये भी लगाया जा रहा है, ये तो थी जून तक की बात, इसके अलावा जुलाई से अगले साल जून तक के लिए इन्हें चौबीस से सत्ताईस से अट्ठाईस इन्हें बिलियन डॉलर रुपए चाहिए यहाँ पर दूसरों का कर्जा देने के लिए, दूसरों का कर्जा देने के लिए। इसके बाद इनका बैंक अकाउंट जो करंट अकाउंट है वो भी इसमें डिफेंस होगा, तो इसके लिए वो खर्चा, वहीं दूसरी तरफ और भी बड़े-बड़े खर्चे होते हैं। तो इन्हें कुल मिलाकर ये बताया जा रहा है कि चौंतीस से पैंतीस बिलियन डॉलर रुपए चाहिए, चौंतीस से पैंतीस बिलियन डॉलर चाहिए इन्हें अगले साल के लिए, जुलाई से जून तक के लिए। तो यहाँ पर अब सवाल ये है कि ये लाएंगे कहाँ से? फिर IMF के पास जाएंगे, फिर IMF इन्हें लताड़ लगाएगा, इन्हें टाइट करेगा, खींचेगा कि भैया खर्चे कम करो। तो Pakistan अभी वो कदम नहीं उठा रहा है जो इन्हें उठाने चाहिए। ये जनता पर जोर दे रहे हैं, इन्हें चीजें करनी चाहिए दूसरी और ये कर दूसरी रहे हैं। ये जनता के लिए महंगाई बढ़ा रहे हैं, जबकि इन्हें करना क्या चाहिए, जो नवाब ज़्यादे हैं, रईस ज़्यादे हैं, उनकी प्रॉपर्टी पे टैक्स लगाएं, उनके रहन सहन पर टैक्स लगाएं, उनकी अय्याशियों पर टैक्स लगाएं, उनकी जो सारी चीज़ें हैं उन पर टैक्स लगाएं। इसके अलावा इसके अलावा जो जिमखाने क्लब हैं, अय्याशी के अड्डे हैं, उनको, उन पर टैक्स लगाएं। ये सारी चीज़ों पर टैक्स लगने चाहिए, पर ये टैक्स कहाँ लगा रहे हैं? आम जनता की रोज़मर्रा की चीज़ों पर। ये महंगाई बढ़ा रहे हैं, जनता को परेशान कर रहे हैं, जनता अब खाने के लिए भी तरस गई है। तो यहाँ पर ये Pakistan की जो हालत है वो ये लोग कर रहे हैं, यहाँ पर वो आम जनता को परेशान कर रहे हैं, ना कि बाकी जो ये जो रईस ज़्यादा हैं, ये जो मौज मस्ती कर रहे हैं उनको परेशान कर रहे हैं। तो ये जो सारी परेशानियां हैं ये Pakistan की इसी कदर बढ़ती रहेगी अगर Pakistan यहाँ तक अभी भी Pakistan ने कोई हल नहीं निकाला तो। तो Pakistan की हालत आज कितनी ख़राब हो चुकी है ये आज की वीडियो में हमने जाना। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।